Hello friends, welcome to MyTetClass. Friends, आज हम पढ़ेंगे पृथ्वी और हमारा जीवन, जो क्लास एट की बुक है। टॉपिक है हमारा सेवन, जिसका नाम है भारत में यातायात को हम देखेंगे। अगर ये टॉपिक हम देखें तो आपका पर्यावरण के लिहाज से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि पर्यावरण में आपका यातायात टॉपिक है। यातायात क्या है ये आप जानते हैं, ये बताने की जरूरत नहीं है कि अगर किसी व्यक्ति के किसी वस्तु के एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए जिस प्रक्रिया को यूज किया जाता है वो आपका आता है यातायात। देखिए यहाँ पे दिया गया है, जिन साधनों तथा एक स्थान से दूसरे स्थान पर व्यक्ति व वस्तुओं का आवागमन होता है उसे यातायात कहते हैं। वह यातायात के साधन के अंतर्गत आता है। यातायात देखिए, यातायात को तीन भागों में बांटा गया है। एक है स्थल मार्ग, जिसमें सड़क आपके आते हैं, सड़क रेल वगैरह आते हैं, जल मार्ग, और तीसरा है वायु मार्ग के साधन। अब कुछ बॉक्स में दिया गया है उसे देख लेते हैं, लेकिन देखना क्या है ये बच्चों के लिए है कि उन्हें छांटने के लिए यहाँ पे दिए गए हैं कि कौन कौन से साधन है, उसके हिसाब से उन्हें छांटना है। पहला हम पढ़ेंगे यहाँ पे स्थल मार्ग। देखिए स्थल मार्ग क्या है, धरातल पर आने जाने के रास्तों को स्थल मार्ग कहते हैं। स्थल मार्ग सड़क और रेल मार्ग आते हैं। स्थल मार्ग में आपके सड़क और रेल मार्ग को दिया गया है। अब देखिए हम सड़क को देखते हैं। देखिए यहाँ पे सड़क के बारे में दिया है कि इस समय आपके देश में छियानवे दशमलव नब्बे लाख किलोमीटर लंबी सड़कें हैं और राष्ट्रीय जो राष्ट्रीय राजमार्ग है उनकी कुल लंबाई उन्यासी हजार एक सौ सोलह किलोमीटर है। ये आपके राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई को बता रहा है, जो कि कुल लंबाई का मात्र दो प्रतिशत, यानी कि हमारे देश में जितनी भी सड़कें हैं उसका मात्र दो प्रतिशत है ये। और यहाँ पे जो इसका और इस सड़क पे जो सबसे ज्यादा परिवहन है वो चालीस प्रतिशत हो रहा है, यानी कि दो प्रतिशत सड़कों के चालीस प्रतिशत का परिवहन कार्य या वहन कार्य हो रहा है। फिर इसके बारे में आपको थोड़ी सी और जानकारी दी कि भारत के जो प्रमुख राजमार्ग है मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली तथा अन्य प्रमुख नगरों को आपस में जोड़ती हैं, यानी कि बड़े-बड़े नगरों को ये राष्ट्रीय राजमार्ग जोड़ते हैं। और कहा जाता है कि भारत का जो सबसे मुख्य सड़क मार्ग है वो कोलकाता से दिल्ली होता हुआ अमृतसर यानी कि पंजाब में पाकिस्तान देश की सीमा तक जाता है। इस मार्ग को ग्रांड ट्रंक रोड यानी कि जीटी रोड कहते हैं। इस मार्ग को शेरशाह सूरी ने बनवाया था। ये प्रश्न आपका हमेशा बनता है एग्जाम में कि शेरशाह सूरी द्वारा कौन सा रोड बना था या जीटी रोड किसने बनवाया था, वो आप जीटी रोड आपको शेरशाह सूरी ने बनवाया था। इसे ग्रांड ट्रंक रोड के नाम से भी जानते हैं। फिर देख आगे आगे हमारा रेल मार्ग। देखिए रेल मार्ग दिया है कि भारत में रेल मार्ग माल और यात्रियों के परिवहन का मुख्य साधन है और इस समय भारत में रेल मार्ग जो कुल लंबाई है वो चौसठ हजार छह सौ किलोमीटर है, यानी कि टोटल अगर रेल मार्गों की लंबाई देखें तो हमारा चौसठ हजार छह सौ किलोमीटर आता है। और इस दृष्टि से भारतीय रेल मार्ग का विश्व में दूसरा स्थान है। भारत का रेल मार्गों के नजरिए से दूसरा स्थान है, आप देख सकते हैं विश्व में।
और रेलों के विकास का कम समय अधिक यात्रियों आना जाना और माल ढुलाई संभव है। डीजल और बिजली के इंजनों के प्रयोग से रेलगाड़ी की गति तीव्र हुई है, जिसमें शताब्दी एक्सप्रेस की 140 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल है और वहीं राजधानी एक्सप्रेस का 120 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। फिर बॉक्स में दिया है कि भारत में पहली जो रेलगाड़ी हमारी चली थी सन अठारह में चली थी, जो मुंबई से ठाणे के मध्य चली थी और मुंबई से ठाणे के बीच में जो दूरी थी वो चौंतीस किलोमीटर की थी। यह भी इम्पोर्टेंट आपका अक्सर प्रश्न यहाँ से बनता है। ये कुछ जानकारी इसके बारे में दी गई। फिर दिया है कि मैदानी भागों में रेल मार्ग बनाना आसान होता है, जबकि पहाड़ी क्षेत्रों में कठिन होता है, ये आप जानते हैं। और भारत के जो दक्षिण भाग का पठारी होने के कारण यहाँ का जो रेल मार्ग है बहुत टेढ़े मेढ़े हैं और भारत के जो पश्चिमी तट पर भोरघाट, पालघाट और थालघाट, ये स्पेशल दर्रे हैं, आप ध्यान दीजिएगा। और इनसे ही होकर सुरंग बनाई गई है रेल मार्गों के लिए। फिर यहाँ बॉक्स में दिया है कि आप जानते हैं भारत की बड़ी नवीनतम रेल मार्ग परियोजना जो कोंकण रेलवे है, यह महाराष्ट्र के रोहा नामक स्थान से गोवा होते हुए कर्नाटक के मंगोल स्थान तक जाता है। इसका मुख्यालय पणजी में है और यह 760 किलोमीटर लंबा रेल मार्ग है और 26 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से यह प्रारंभ किया गया था। फिर दिया इसके अलावा हमारे बहुत से महानगरों में भूमिगत रेल चलाई ही जाई जाती है, जिसका नाम है मेट्रो रेल मार्ग। और उसके अलावा दिया जा रहा है कि स्थल मार्ग में सड़क यातायात का विशेष महत्व है, जबकि ट्रेनों का या फिर जो और साधन आते हैं वो कम आते हैं। आगे आपका आ जाता है स्थल जल मार्ग। जल मार्ग में एक ही साधन है आपका, जानते हैं बड़े बड़े जहाज़। और इसमें भी दो यह यातायात के सबसे सस्ता साधन है और इसके दो भागों में बांटा गया है। एक है आपका आंतरिक जलमार्ग और दूसरा है समुद्री जलमार्ग। आंतरिक जलमार्ग वो है जो एक नदियों के माध्यम से देश के अंदर ही दूसरे राज्य से दूसरे राज्य में आवागमन होता है, वो आपका आता है आंतरिक जलमार्ग। अब समुद्री जलमार्ग देखिए क्या है। समुद्र का दिया है, समुद्र के रास्ते यात्रा करने व माल आने जाने को समुद्री जलमार्ग यातायात कहते हैं। इस यातायात के साधन का प्रयोग दूसरे देश में जाने व माल लाने के लिए किया जाता है और हमारे देश का लगभग पंचानवे प्रतिशत व्यापार जो विदेशों से होता है समुद्री मार्ग से ही होता है। और समुद्र के किनारे बने पत्तन, जिसमें बंदरगाह कहते हैं, बड़े बड़े समुद्री जहाजों द्वारा विभिन्न देशों की यात्राएँ की जाती है। पत्तनों में जहाजों पर सामान लाने उतारने की व्यवस्था की गई है। और यहाँ पे देखिए बॉक्स में दिया है कि समुद्र का वह कटा फटा सुरक्षित स्थान जहाँ पर पानी के जहाज़ आकर खड़े होते हैं और यात्री व माल उतारने चढ़ाते हैं, पत्तन कहलाता है। आगे दिया है कि भारत में लगभग 7500 किलोमीटर लंबी तटरेखा है, जो भारत की तटरेखा है, ये वाला हिसाब जानते हैं। ये आपका कितना है तो 7516 किलोमीटर है, जिस पर बारह बारह आपके बड़े बंदरगाह है और एक सौ सत्तासी जो अन्य बंदरगाह है। और इन बंदरों की देखभाल केंद्र सरकार करता है, जो बड़े बंदरगाह है उनकी देखभाल केंद्र सरकार करता है, जबकि अन्य बंदरों की देखभाल जो वहाँ के जिस स्टेट में आता है वो स्टेट सरकार करती है। आपका यहाँ पे बड़े बंदरगाहों के नाम दिए गए हैं, जिसमें मुंबई, कोलकाता, हल्दिया, पारादीप, तूतीकोरम, मार्मगांव, कांदला, न्यू मंगोल, कोच्चि, नावा शेवा जो जवाहरलाल नेहरू के नाम से भी जाना जाता है, विशाखापट्टनम, चेन्नई और एन्नौर भारत के बड़े पत्तन हैं। फिर यहाँ पे कुछ और बच्चों के लिए है। आगे है वायु मार्ग। वायु मार्ग क्या है? ये आपका सबसे महंगा साधन आता है। हवाई जहाज व हेलीकॉप्टर आसमान से जिस रास्ते पर उड़ते हैं उसे वायु मार्ग कहते हैं। वायु मार्ग यातायात का सबसे तेज गति का साधन है, लेकिन ये सबसे महंगा भी है। सबसे तीव्रगामी तो है बट महंगा भी है। और साधारण हवाई जहाज जो 600 से 700 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड स्पीड से चलते हैं, वहीं पे आपके एक हजार, दस हजार से सोलह सौ मीटर की ऊंचाई पर ये उड़ते हैं। भारत में हवाई जहाज की प्रथम उड़ान सन 1911 में हुई थी। सन उन्नीस सौ तिरपन में भारतीय वायु यातायात की व्यवस्था है केंद्र सरकार ने अपने हाथ में ले ली। इससे पहले जो थी वो निजी संस्थाओं के माध्यम से थी। आगे देखिए दिया है, यहाँ पे येलो बॉक्स में दिया है कि वह स्थान जहाँ हवाई जहाज या हेलीकॉप्टर उतरते हैं या उड़ान भरते हैं हवाई अड्डे कहलाते हैं, ये आप जानते हैं। आजकल अपने देश में कुल 127 हवाई अड्डे हैं, जिनमें 15 हवाई अड्डे अंतर्राष्ट्रीय स्तर के के हैं और अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे वे स्थान है जहां से हवाई जहाज विदेशों के लिए उड़ान भरते हैं, वो आपके अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के अंतर्गत आते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे आपका लगभग टॉपिक समाप्त होता है। यहाँ पे एक लाइन दिया है कि सड़क, रेलगाड़ी, पानी का जहाज, हवाई जहाज आदि यातायात के साधनों के विभिन्न गांवों, शहरों, खनिज स्थलों, उद्योग धंधों, कल कारखानों आदि को एक सूत्र में पिरोकर भारत के व्यापार को विकसित के रास्ते पर, विकास के रास्ते पर आगे करता है। यह आपका अभ्यास यहाँ पे समा स्टार्ट होता है। टॉपिक समाप्त हुआ। सही टिक लगाना है आपको, जिसमें आपका पहला है रेल मार्ग व सड़क मार्ग बनाना सस्ता व सरल है। कहाँ पर बनाना सस्ता और सरल होगा, पठारों पर, पहाड़ों पर या फिर मैदानों? तो ये आपका हो जाएगा मैदानों पर। और सबसे तेज चलने वाला यातायात का साधन है वो आपका हवाई जहाज है। पाकिस्तान जाने के लिए सबसे उपयुक्त बंदरगाह आपका होता है। आप अगर मैप के थ्रू देखेंगे तो आपको पता चला कि कांदला सबसे नजदीक होता है। तो इसलिए अगर हम पाकिस्तान जाना हो तो कांदला बंदरगाह हमारे लिए सबसे उपयुक्त होगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए केवल इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।